नमस्कार आप देखरें इंडिया खबर लाइव आपके साथ मैं अनिवरेश शर्मा खबर आ रहे हैं मद्य प्रदेश के गौलियर जले से मद्य प्रदेश सरकार में खाद्य नागरी का पुर्ती मंत्री परद्यम्न सिंग तॉमर के पिताजी की पुर्णी स्मृती में लगाए गए दो दिविसे निशुलक स्वास्ति शिविर का आज समापन हो गया इस शिविर में करीबन साथ हजार से ज्यादा लोगों को स्वास्ति लाब मिला इस शिविर में दिल्ली के डॉक्टर जमाल यूसुफ और डॉक्टर दिनेश भुरानी सहित गौलियर के वरिष्ट विशेशग्यों ने मरीजों का उपचार किया स्वास्ति शिविर के अंतिम दिन मंत्री प्रद्युम्न सिंह्ग तौमर सहित जन कल्याण संगर संगर समीती और सिंधिया विचार मंच के सदस्यों ने सभी डॉक्टर्स और मेडिकल टीम को शिरीफल और शॉल भेटकर सम्मानित किया इस मौके पर मंत्रे प्रदिम्न सिंह तॉमर के अनुरोध पर डॉक्टर जमाल यूसुफ और डॉक्टर दिनेश भुरानी ने आश्वस्त किया कि हर चार महिने में दो दिन के लिए गॉलियर में शिवेर लगाया करेंगे इंडिया ख़वर लाइफ के लिए गॉलियर सेनु पांडे की रिपोर्ट मैं जावना को मैंने इंकी को देखा गवादिया के प्रचिन अटेश्मेंट देखा और इस चैंप के लिए उन्होंने अपना योगदान दिया मेरे पिता के इनाट के समय यो डॉक्टरों की जो भीस होती है सेनकी औरों ने छोड़े आरों पी सोतरों में कहा कि ये गवादियर की जिनका भी ये मेरे प्रफ से समापें नहीं परिष इसके डाकर जुआनी जाहता है दाक्तर इसुग जवाद साहाथ तो किसी परचे के लिए मौतार जी है ये जैट मैंने नहीं कराए गवादियर की माटी इसमें तुम पेदा हुआ हो और नहीं तो गवादियर की लोगों की शिवा करते है मैं और आज मैं नहीं एक तरीक लिए जब की गवादियर डाक्तर जवाद साहथ के लिए उसकी सिवा को डाकर जवाद साहथ करते है